इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं तीन ऐसी वेबसाइट के बारे में जहां से आपको 100% do follow backlinks मिलने वाले हैं काफी अच्छी वेबसाइट हैं, authority websites हैं, page authority and domain authority ठीक थाक है इन वेबसाइट की तो आप इन वेबसाइट पर जाके अपनी website के लिए backlink क्रिएट कर सकते हैं तो इस वीडियो में हम step-by-step जानेंगे कि इन वेबसाइट पर आप अपनी website के लिए backlink किस तरह से create कर सकते हैं साथी साथ इन वेबसाइट की authority क्या है, क्या page authority है, क्या domain authority है साथ ही साथ similar way पर इनके क्या states है यह हम इस वीडियो में step by step cover करने वाले हैं तो अब चलते हैं अपनी very first website की तरफ तो हमारी जो first website है इसका नाम थोड़ा सा अजीब है यह जितनी भी website के urls है मैं आपको वीडियो की description में भी provide करा दूँगा तो यहां पर backlink क्रियेट करने के लिए simply आपको सबसे पहले register वाले बटन पर क्लिक करना है और इसको translate कर लेंगे आप English में क्योंकि यह अधर लैंग्वेज में पुर्तुगीज लैंग्वेज में इसको आप English में translate कर लेंगे इसके बाद आप अपना username देंगे email ID देंगे password देंगे और यहां पर I am not a robot पर क्लिक करेंगे और create an account पर क्लिक करने के बाद आप अपना जो associated email है उसको verify करा लेंगे इसके बाद आप login करेंगे तो मेरा already account है इस website के ओपर तो मैं direct login कर लेता हूँ ठीक है तो यहां पर मैं अपने account में login हो चुका हूँ अब यहां पर आपको एक option मिलेगा देखें मैं दुबारा से इसको translate कर लेता हूँ English में यहां पर आपको my panel का option मिलेगा यहां पर आप क्लिक करेंगे इसके बाद आएंगे आप एडिट प्रोफाइल पर एडिट प्रोफाइल पर आने के बाद एक बार फिर से यह translate हो चुके एंग्लिश में ठीक है आपको क्या करना है यूजर नेम देना है आपको यहां पर इसके बाद आप अपना first name last name देंगे इसके बाद जैसे कि मैं यहां पर आपना name change कर लेता हूँ विशाल कोशिक ठीक है इसके बाद आप कोई भी nickname देंगे जैसे कि मैं दे देता हूँ rocks इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहां पर आपको एक option मिलेगा website का यहां पर आपको simply अपना website का URL copy करना है और यहां पर इस वाले section में इसको paste कर देना है इसके बाद आप चाहें तो about me section में भी आप अपने बारे भी short note दे सकते हैं जैसे क author is a professional blogger content writer and youtuber चीक है कुछ इस तरह से आप अपने बारे में short note दे सकते हैं इसके बाद आप यहां पर अपना Twitter और Facebook का URL आप देंगे इसके बाद नीचे आप स्कॉल करेंगे और यहां पर इसको आप update यूर प्रोफाइल पर क्लिक कर देंगे जब आप update कर देंगे तो आपका backlink create हो जाएगा अब यहां पर यूसर नेम का एक option मिलेगा यहां पर क्लिक करेंगे और चेक करते हैं कि हमारा जो backlink है वो create हुआ है या नहीं हुआ है तो आप देख सकते हैं आप हमारा backlink आ चुका है अगर मैं इसको inspect पे जाके right click करके inspect पे कर लेते हैं कि इस website की जो authority है वो क्या है ठीक है तो मैं यहां पर home page पर आ चुका हूं इस website के home page पर तो इस website की जो page authority है वो 36 है domain authority 33 है इस पर हम स्कोर थोड़ा सा ज्यादा है 9% and अगर similar way पर इसके हम estates की बात करें तो यहां पर इसका जो estates है वो reflect नहीं कर रहे है monthly visit 760 है 75% का bounce rate है average station duration 23 seconds है and इस website का जो traffic है वो Brazil, Vietnam, Bangladesh, Serbia and France से है साथी साथ इनका जो 100% traffic है वो direct traffic है तो यहां से आपको आपका first do follow back link मिल जाता है आप चलते हैं अपनी second website की तरफ तो हमारा जो second website है वो .gov वाली website है myasam.mygov.in तो यहां पर back link create करने के लिए आपको इस page का URL में आप जितनी website के URL है मैं आपको वीडियो की description में भी provide करा दूँगा तो यहां पर comment करने के लिए आपको पहले इस पर sign up करना है ठीक है यहां पर आपको register का option मिलेगा आप register कर लेंगे ठीक है तो मैं अपने account में login हो चुका हूँ है आप देख सकते हैं आप बैक जाते हैं एक पर और आप नीचे scroll करेंगे तो यहां पर आपको एक option मिलेगा reply का ठीक है यहां पर मैंने already comments किये हुआ है आप देख सकते हैं आप लोगों ने comment किये हुआ है और अपनी website के urls भी दिए हुआ है ठीक है यह दिए हुआ है मैंने भी अपनी website के urls दिए हुआ है तो आपको क्या करना है simply आप चाहें तो मेरे comment पर reply कर सकते हैं आप reply पर क्लिक करेंगे ठीक है अब यह थोड़ा सा slow website है थोड़ा loading में थोड़ा सा time ले रही है ठीक है इसके बाद यहां पर आपको comment का एक option मिल जाएगा आप इसको translate कर लिजें English में चीक है इसके बाद आप यहां पर कोई भी किसी भी comment पर answer करेंगे जैसे कि मैं यहां पर ले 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 था हूं कोई भी जैसे मैं इस पर answer करता हूं तो यहां पर एक box open हो जाएगा आप कोई भी comment दे सकते हैं जैसे nice guys keep it up इस तरह से कुछ भी आप दे सकते है इसके बाद आप वेबसाइट का जो URL है, इसके लिए आपको backlink create करना है, आपको वो URL यहाँ पर paste कर देना है, जैसे कि मालूम मैं अपनी व्लॉगर website है, मुझे इसका link यहाँ पर देना है, मुझे इसके लिए backlink create करना है, तो मैं यहाँ पर simple comment कर दूँगा, nice, nice website content, keep it, इस तरह से मैं कुछ comment देता हूँ यहाँ पर, और यहाँ पर enter करूँगा, और यहाँ पर अपनी website का URL यहाँ पर paste कर दूँगा, और यहाँ पर इसको कर दूँगा, save it पर click, तो जैसे ही मैं save it पर click करूँगा, तो मेरा यहाँ पर backlink आ चुका है, अब मैं इसको एक बार check भी कर लेता हूँ कि यह do follow है, no follow backlink है, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, कहीं पर भी no follow का tag आपको नहीं मिलेगा, और इस website की authority भी काफी अच्छी है, और dot go, यह awesome mygo.in website है, तो इस website की जो page authority है, वो 34 है, and 67 इसकी domain authority है, 18% का spam score है, थोड़ा सा ज्यादा है, लेकिन आप चाहें तो आप अपने blog post के लिए, root domain के लिए ना बना कि आप blog post के लिए, या कोई भी category URL दे सकते हैं, इसके बाद अगर हम इसकी authority की बात करें, तो authority की बात हो चुकिए, page authority 37 है, domain authority 67 है, and traffic इस पे around 21,000 से ज्यादा का traffic है, bounce rate 30% है, ठीक है, and average station duration 1.34 minutes का है, and इंडिया से है traffic, सारा 100% जो traffic है, इंडिया से है, and 45% से ज़्यादा का traffic इन का referral से है, 27% email से है, search से है, 27% का traffic, तो यहाँ से आपको आपका second backlink मिल जाता है, अब चलते हैं, अपनी third website की तरफ, तो हमारी जो third website है, वो है producthunt.com, तो यहाँ पे back link create करने के लिए simply मैं इसको logout कर देता हूं, और starting से आपको बताता हूं कि कैसे आपको करना है, इस पर बद, यहाँ पर sign up पे click करेंगे, sign up पे click करने के बाद, आप login हो जाएंगे, अपने Gmail account के थो, तो मैं आपे already, मेरा already account है, तो मैं आपे direct login कर लेता हूं, Gmail के थो, ठीक है, यहाँ पे मेरा login मैं हो रहा हूं, ठीक है, तो यहाँ वेब मैं आपने account में login हो चुका हूं, तो इस पर backlink create करने के लिए आपको यहाँ पर अपनी profile picture पे click करना है, और यहाँ पर profile पे जाना है, ठीक है, profile पे जाना है आपको, और लगे आथ इसकी website की authority भी हम check कर लेता है, इ तो इसकी जो page authority है, 39 है, domain authority 90s में, 90 authority है, इसकी spam score only 4% है, अगर similar way पे इसके states की बात करें, तो United States में जो इसकी country rank है, वो 11,884 है, category rank 334 है, and 54% का bounce rate है, 30, around 4, 3.9 million का monthly traffic है, 2.17 minutes की इसकी average duration है, and United States से 22% traffic, बाकी India, United Kingdom, China and Germany से है, साथी साथ 51% का traffic in का direct है, 30% search से है, referal से है, 7.64% बाकी का social email से और display ad से है, तो यहाँ पर backlink create करने के लिए आपको simply अपने profile picture पे click करना है, यहाँ पर आ जाना है और profile पे click करना है, profile पे click करने के बाद आप जाएंगे सीधा edit my profile पे click करेंगे, और यहाँ पे आप अपना कोई भी display name देंगे, यहाँ पे username देंगे, इसके बाद headline दे सकते हैं, जैसे मैंने दिया हुआ है fitness trainer at goal gym, तो आप कुछ भी headline दे सकते हैं यहाँ पे ठीक है, इसके बाद आप चाहें तो current company के बारे में दे सकते हैं और role and about अपने बारे में कोई short note दे सकते हैं जैसे कि I am a digital marketer, marketer, youtuber and blogger, कुछ इस तरह से आप दे सकते हैं तो मैंने यहाँ पे यह दे दिया है, इसके बाद आप जाएंगे नीचे तो आपको additional links का option मिलेगा तो यहाँ पे आप आएंगे और यहाँ पे अपनी website का name देंगे, जैसे कि मेरी website का नाम है high rated, गब्रू, तो मैंने यहाँ पे यह दे दिया, इसके बाद मैं इसको यहाँ पे link दे दूँगा अपनी website का, इसके बाद add link अगर multiple websites है तो आप वो भी यहाँ पे आप दे सकते हैं, जैसे मेरी जो second website है मैं उसका भी अगर मेरे को backlink create करना है, तो म इस website का name दे दूँगा, जैसे कि मेरी website का नाम है the SEO book, यहाँ पे जाओंगा, मैं इसको paste कर दूँगा, ठीक है, सेम इसी तरह से अगर और आपकी कैसारी और multiple websites हैं, तो वो भी आप जाके in website के लिए backlink create कर सकते हैं, तो जैसे मेरी blogger website है technical pro, इसका भी मेरे को backlink create करना है, तो म यहाँ पे इसका नाम दूँगा simply और यहाँ पे इसको paste कर दूँगा, ठीक है, इसके बाद आप नीचे जाएंगे और यहाँ पे इसको आप सेव कर देंगे, यहाँ पर यह अपडेट हो चुकी है, अब दुबारा से जाएंगे अपनी profile पे, और चेक करेंगे कि हमारे जो back तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर कहीं पर भी nofollow का tag नहीं है, तीनों जो back links में ने दिये हैं, 100% dofollow back links है, तो इस तरह से आपको तीनों website पर backlink मिल जाते हैं, इस website की जो authority है, काफी अच्छी authority है, 39 page authority है, 90 इसका domain authority है, ठीक है, traffic भी काफी अच्छा है, अभी हमने चेक किय है, काफी अच्छा traffic है, तो आप जाके इन website पर backlink कर सकते हैं, अपनी website के लिए, तो यह video अगर आपको helpful लगी हो, तो आप इसको like और share करना ना भूले, साथी साथ मेरे चैनल को भी आप subscribe कर सकते हैं, ताकि जो next video मैं बनाओ, वो timely notification की तरह आप तक पहुंस दिए हैं, thank you so much guys झाल कि ते हमाने द्वचर को लिए्याट भाम सबस्क्राइब का दो झाल दो सकते हैं, वो आपको हैं, तो के प्लिए पर छिए हो, आह सक्षी कर साथी सल्दोंसब ते